अपनी वीडियो पर schedule लगाओ और YouTube पर Views बढ़ाओ। आपने ये थंबनेल तो देख ही लिया होगा। आज की इस वीडियो में हम इसी पर बात करने वाले हैं कि हम अपनी वीडियो पर schedule किस तरीके से लगाते हैं और उससे हमारी वीडियो पर किस तरीके से Views भी बढ़ेंगे। लेकिन उससे पहले हम जान लेते हैं schedule होता क्या है। schedule लगाकर आप अपने चैनल को ग्रो कर सकते हो, अपने चैनल पर Views बढ़ा सकते हो, अपने सब्सक्राइबर भी गेन कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, अब देखिए दोस्तों, schedule लगाने का सबसे बड़ा फायदा क्या होता है। पहला तो हम अपनी वीडियो को टाइम टू टाइम पब्लिक कर सकते हैं, वो भी बिना किसी छेड़छाड़ के। वीडियो हमारी अपने आप ही पब्लिक हो जाती है। अब कैसे होती है, चलिए अब मैं आपको बताता हूं कि किस तरीके से हम schedule लगाते हैं और schedule लगाने का सही तरीका क्या होता है। अब देखिए, schedule लगाने के लिए सबसे पहले हमें एक वीडियो अपलोड करना पड़ता है। अगर आपके फोन में पहले से ही अपलोड है तो आप उसमें भी schedule लगा सकते हो, लेकिन मैं यहाँ पर आपको एक वीडियो अपलोड करके दिखा रहा हूँ। सबसे पहले हम वीडियो को अपलोड कर लेते हैं। अब देखिए दोस्तों, schedule लगाने के लिए सबसे पहले हम अपना y8t स्टूडियो ओपन कर लेते हैं। यहाँ पर हम अपना y8t स्टूडियो ओपन करेंगे और हम उस वीडियो को यहाँ से ओपन कर लेंगे जिस वीडियो में हमें schedule लगाना है। ठीक है, हम उस वीडियो को यहाँ से ओपन कर लेते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पेंसिल वाला आइकन दिख रहा है, आपको इस पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा। देखिए यहाँ पर ध्यान से देखिए, यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है अनलिस्टेड का। ठीक है, इस अनलिस्टेड वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है इस तरीके से। उसके बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन और दिख रहा होगा schedule का। आप यहाँ पर देखिए, schedule वाला जो ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है, आपको क्या करना है, इस पर क्लिक करना है इस तरीके से। इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन और दिखाई देगा आपको डेट का। आपको क्या करना है, इस डेट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पर देखिए इस तरीके से आपको इस पर क्लिक कर देना है। फिर आपके सामने एक कैलेंडर निकल कर आ जाएगा। अब देखिए दोस्तों, schedule kaise lagate hain. आपके सामने जो कैलेंडर निकल कर आ गया है, आपको इसमें वो डेट दिखाई देंगी, आज की, कल की, जो भी डेट होगी वो आपको यहाँ पर दिखाई देगी। अब आपके सामने एक कैलेंडर निकल कर आया है। ठीक है, कैलेंडर में आपको वो डेट सिलेक्ट करनी है जिस डेट में आपको अपनी वीडियोस पब्लिक करनी है। मान लो आपने आज वीडियोस अपलोड कर दिए, कल आपको कोई काम है तो कल आप वीडियोस अपलोड नहीं कर सकते हो, आज ही कर सकते हो। तो आप आज वीडियो अपलोड करके कल उसी टाइम का यहाँ पर schedule लगा सकते हो। आपकी वीडियो अपने आप ही पब्लिक हो जाएगी, आपको उसमें कुछ करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो देखिए आज है सात तारीख, तो मैं सात यहाँ पर सिलेक्ट कर लूंगा। उसके बाद हम ओके कर देंगे इस तरीके से। ओके करने के बाद अब आपको यहाँ पर टाइम दिखाई दे रहा होगा, एक टाइम का schedule आ गया है। ठीक है, अब आपको यहाँ पर टाइम सिलेक्ट करना है। सबसे पहले आपको जिस टाइम को वीडियोस अपलोड करनी है आपको वो टाइम यहाँ पर सिलेक्ट करना है। चलिए मैं यहाँ पर बारह सिलेक्ट कर लेता हूँ। ठीक है, उसके बाद आपको बारह के बाद में यहाँ पर पांच मिनट पर, दस मिनट पर, पंद्रह मिनट पर, बीस मिनट पर या फिर तीस मिनट पर आपको ये मिनट दिखाई दे रहे हैं। आपको बारह बजकर पांच मिनट पर अगर वीडियो डालनी है तो आपको पांच पर क्लिक कर देना है इस तरीके से। उसके बाद आपको ओके कर देना है यहाँ से इस तरीके से। अब दोस्तों जैसे आप बारह पांच पर करोगे तो आपके सामने दो ऑप्शन और दिखाई देंगे जो कि मेरे फोन में दिखाई नहीं दे रहे हैं।
आपको यहाँ पर लिखा दिखाई देगा एएम या पीएम। तो आपको अगर 12 बजे के बाद, मान लो दिन के 12 बजे के बाद, दिन के 12 बजे के बाद अगर आप कोई भी वीडियोस अपलोड करते हो तो वो पीएम में जाएगी। अगर दिन के 12 बजे से पहले कोई भी वीडियोस आप यहाँ पर schedule लगाते हो तो वो एएम में आएगी। ऐसे ही अगर आप कल 12 बजे से पहले जो भी वीडियोस डालना चाहते हो तो उसे एएम में रखना और 12 बजे के बाद जो भी वीडियोस डालते हो उसे पीएम में रखना, ठीक है। उसके बाद हम यहाँ से ओके कर देंगे। फिर आपको बैक आ जाना है। बैक आने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, ये देखिए आपको यहाँ पर एक सेव वाला ऑप्शन दिखाई दे रहा है। आपको क्या करना है, इस पर सेव कर देना है। अब देखिए दोस्तों, इस वीडियो में हमारा जो schedule है वो लग चुका है। अब इस वीडियो को मुझे पब्लिक करना नहीं पड़ेगा, ये वीडियो अपने आप ही बारह बज के पांच मिनट पर पब्लिक हो जाएगी। तो यही होता है schedule. दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को एक लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।